दो करोड दिल्ली वासियों के और से नहीं बलकि 135 करोड भारत वासियों के और से बोलने के लिए खड़ा हुआ हूँ सर इससे जादा समविधानिक गैर कानूनी कागस का टुकड़ा एक बिल के माध्यम से शायद ही आज से पहले कभी संसत भवन के भीतर लाया गया होगा और अपना वक्तविश शुरू करने से पहले मैं महाभारत के एक अंच का वर्नत करना चाहूँगा जिसे रामधारी सिंग दिनकर ने एक बहुती महत्वपूर्ट कविता में लिखकर बताया है जिसमें भगवान श्री कृष्ण एक शांती दूत बंद के पांड़ों की ओर से हस्तिनापूर जाते हैं शांती का प्रस्ताव लेकर कवी लिखते हैं मैत्री की रा बताने को सबको सुमर्ग पर लाने को दुर्योधन को समझाने को भीशन विद्वंच बचाने को भगवान हस्तिनापूर आए पांड़फ का संदेशा लाए भगवान कहते हैं दो निया दुर्योधन वो भी दे ना सका आशी समाज की ले ना सका उल्टा हरी को बांधने चला जो असाध्य था उसे साधने चला जब नाश मनुच पर च्छाता है पहले विवेक मर जाता है सर इसमें दिली बिल का सार है सर हम नियाई की गुहार लगाने आपके सामने आये हैं अपने हक मांगने आये हैं अपने हक से जादा मांगने नहीं आये सर मैं अपने वक्तव्य को तीन भाग में बांटता हूँ पहला कि ये बिल कैसे एक राजनेतिक धोका है पुलिटिकल फ्रॉड है दूसरा ये कैसे एक समविधानिक पाप है और तीसरा कि ये अड्मिनिस्ट्रेटिव लॉग जैम यानि की प्रशासनिक गती रोध दिल्ली में कैसे पैदा कर देता है सर पहला राजनेतिक धोका ये कहानी है सर उननिस सो सतत्र से लेकर दोजार पंदरा की चालिस लगभग चालिस साल का लंबा संगर्श भारतिय जनता पार्टी ने दिल्ली में पूर्ण राज्य का दरजा स्थापित करने के लिए किया 1977 में जब थर्ड मेट्रोपॉलिटन काउंसल दिल्ली में था उसमें जनता पार्टी की सरकार थी उन्होंने मता पास करकर कहा कि दिली को पूर्ण राजे का दरजा बनाईं гор दरजे की मांग करते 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 ये 1989 का लोग सभा का मैनेफेस्टों में भी जेपी का लाया हूं 1989 के मैनिफेस्टों में, पेज नंबर 361 पे, पॉइंट नंबर 10 पे ये खहते हैं, गरांट स्टेटोड टू यूटी और डेली, यानि की 1989 से लेकर लगातार ये लोग दिल्ली को पून राजिका दर्जा दिलाने की मांग करते रहे, करते रहे, करते रहे. यहां तक कि जब 1991 में कॉंगरेस की सरकार ने दिल्ली में विधान सवा का गठन किया, उससे भी नापरियाप्त मांते होए, लाल कृष्ण अडवानी जी, मदल लाल खुराना जी, सबने बयान दर्ज कराए, कि ये भी दिल्ली के साथ नयाई नहीं है, दिल्ली को पून राजि का दर्जा मिलना चाहिए, और हम इसके लिए आंदोलन चलाएंगे, और लगातार इन लोगों ने संघर्ष किया, आंदोलन किया, सर, 1998, 1999 में फिर अपने मैनिफेस्टों में, बीजेपी ने, ये 1999 का मैनिफेस्टों है, ये जारी कर कर कहा, कि हम दिल्ली को पून राजिका द पेज नंबर 132, पॉइंट नंबर 31, वी विल गिफ फून स्टेटूट टू डेली, सर, इन लोगों ने बड़ा अंदोलन चलाया, संघर्ष किया, सड़कों पे लाठियां काई, नजाने क्या क्या किया, दिल्ली को पून राजिका दर्जा दिलाने के लिए, और अंततर वो पून राजिका दर्जा देता है, यह बिल अडवानी जी इस सदन के भीतर लाए और कहा कि दिल्ली को अधिकार देने की जरूरत है, दिल्ली को पून राजिका दर्जा भाजपा दिलाएगी, यह भी बात खतम नहीं होती सर, इसके बाद 2013 के अपने मैनिफेस्टों में, बी यह अधिकी इनके सांसद, इनके सांसद डॉक्टर हर्षवरदन ने बयान दिया कि जब अदर्णिये नरेंद्र मूधी जी देश के प्रधान मंतरी बनेंगे, हम दिल्ली को पून राजिका दर्जा देंगे, यह इन सबने सर लगातार बाते कहीं, और दिल्ली को पून जिका दरजा दिलाने की मांग लगातार भारती जनता पार्टी दिल्ली वालों के सामने रखती रहें। सर ये बिल सिरफ संविधान का और लोगतंतर का अपमान नहीं है। ये बिल लाल पृष्ण अडवानी जी का, अटल बिहारी वाजपाई जी का, मदल लाल खुराना जी का, सुश्मा स्वराज जी का, अरून जेकली जी का, सब का अपमान करने का और उनके 40 साल के संधर्श को मिट्टी में मिलाने का काम करता है। सर, मैं मानिये ग्रैमंतरी जी का बयान लोकसभा में सुन रहा था, उन्होंने कहा कि नहरू जी ने, पंडित नहरू ने ये बात रखी थी कि दिल्ली को पून राजी का दरजा नहीं मिलना चाहिए। मैं मानि ग्रहमंत्री जी से कहना चाहता हूँ नहरुवादी मत बनिये, अडवानी बनिये, वाजपाई बनिये और दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा देने का आज आपके पास एतिहासिक मौका है दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा दीजिए सर इस बिल को लाने का असल कारण क्या है ये बिल क्यूं लाया गया है पिछले 25 साल में दिल्ली में छे बार विधान सभा के चुनाव हो छे के छे चुनाव भारती जनता पार्टी बुरी तरीके से हारी यहां तक कि 2015 और 2020 में आजाद भारत के इतिहास की सबसे बड़े जनादेश की सरकार अर्विन केजरिवाल ने दिल्ली में बनाई क्यूंकि ये पिछले 25 साल चुनाव नहीं जीत पाए और अर्विन केजरिवाल और हम आदमी पार्टी के आने के बाद ये जानते हैं कि अगले इस मन से भाजपा से अनुरोत करूँगा कि कम से कम लालकृष नडवानी जी को नयाई दीजे कम से कम उनकी इच्छा पूरी करिए दिल्ली को पूर्ण राजी का दरजा दीजे सर मेरा दूसरा भाग कि कैसे ये बिल एक संबिधानिक पाप है सर पहली चीज ये अब्यूज अब्यूज़ को बिल एक संबिधान का देता संबिधान ये कहता है और वाईवी चंद्रचूर साब का एक रॉइ वर्सिस जूनियों औफ इंडिया एक बड़ा माकपून लैंडमार्क जज्जमंट है जिसने कहा कि ओडिनेंस इस सिरफ आपात कालीन और विशम परिस्थित आ गई कि आपको सुप्रीम कोट के फैसले को आठ दिन के बीतर बदलना पड़ गया दूसरा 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 सर दूसरा सर दूसरा सुप्रीम कोट की दूसरा बिंदू ये सुप्रीम कोट का अपमान है सुप्रीम कोट के फैसले को आठ दिन के बीतर पांच दिया है कि हम Supreme Court को भी चैलेंज करते हैं Supreme Court के फैसले को भी नहीं मांगते हैं आपको जो order जारी करना है करो हम चंद दिनों के अंदर ordinance लाकर उस फैसले को बदल देखें They have challenged the majesty of the honorable Supreme Court sir और मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि आज कल जो ordinance लाने की जो एक fetish इस सरकार ने देखी चाहे वो land acquisition बिल हो चाहे वो farm बिल हो चाहे ED के director का extension हो जो यह सारी चीज़े ordinances के माध्यम से इनों ने करी थी इस का इस बिल का हश्र भी वही होगा जो सारे पुराने बिलों का हुआ था सर थर्ड बिंदू कि कैसे यह बिल संगिय धांचे को erode करता है हमारा भारत का संविधान और सुप्रीम कोट का 2023 का 2018 का संविधानिक पीट का फैसला कहता है कि दिल्ली के पास एक unique federal identity है unique constitutional identity है और भारत का संविधान जो हमें संगिय धांचा देता है जो शक्तियां देता है उन शक्तियों को एंक्रोज करने का काम यह सरकार करती है हमसे अफसरशाही और तमाम शक्तियां चीन कर मैं आपको सुप्रीम कोट का वो एक वाक्य पढ़के सुनाना चाहूंगा the majority in the 2018 constitutional judge bench held that while the NCT of Delhi could not be accorded with the status of a state the concept of federalism is applicable to Delhi हम पूराज नहीं है लेकिन फिर भी राज्य का दर्जा एक संगिय धांचे के परिपेक्ष में दिल्ली को मिलता है उसके बाद सर इन लोगों ने तो कमाली कर दिया आज बिना संभिधानिक संचोधन लाए संभिधान को बदल दिया मात्र एक act of parliament से जो आज तक शायद भारत के त्यास में कभी नहीं हुआ सर इसके बाद ये bill parliamentary undermine करता है principles of collective responsibility को भारत का संभिधान कहता है सर कि permanent executive और political executive मिलके legislature के प्रती जवाब देही होंगे ये principle of collective responsibility है इसमें से permanent executive यानि कि अफसर शाही को छीन कर ये पूरी तरीके से collective responsibility का principle जिस पे सरकारे चलती है अज़ेश में उसे ध्वस्त करता है और आखरी बिंदू संभिधानिक अपराद का ये triple chain of authority को तार-तार करता है सर त्रिपल chain of accountability ये होती है कि अफसर शाही की जवाब देही मंतरी को मंतरी की जवाब देही legislature को और legislature की जवाब देही जनता को इसमेंसे अगर आखर अफसर शाही हटा देते हो तो फिर जवाब देही कि जो ये triple chain of accountability के ध्वस्त हो जाती है तो ये काम करके सम्विधानिक अपराद एक प्रकार से सरकार ने किया है सर मेरा आखरी भाग ये कैसे एक administrative हारा की रिए एक administrative गतिरोत पैदा करता है ये कहता है सिरफ उपराजेपाल ही transfer posting करेंगे एक समीती के मार्दियम से यानि कि अफसर आप मुख्यमंतरी के नहीं सुनेगा मंतरियों के नहीं सुनेगा अगर आप दिल्ली में किसी के घर में बिजनी नहीं आरी पानी नहीं आरा तो वो उपराजेपाल के पास जाएगा अपने मंतरी मुख्यमंतरी के पास नहीं जाएगा क्या लोग जानते हैं उपराजेपाल कहा रहता उपराजेपाल कौन सी विधानसवा से चुनाब लड़ा उपराजेपाल ने कौन सा चुनाब जीता लेकिन सारी शक्तियां एक चुनी हुई सरकार से निकाल कर उपराजेपाल को देता है यह आगे कहता है सर यह बिल कि हम LG को सोल डिस्क्रीशन देते हैं स्वयम के वेवेक से फैसले लेने की तमाम शक्तियां आज तक उपराजेपाल और गवर्नर काउंसल आफ मिनिस्टर्स की एड एन एडवाईस से बाद दे थे लेकिन यह बिल उपराजेपाल को सूपर सीडिंग पावर देता है आगे सर यह बिल जितने भी ब्यूरोक्राट्स है उन्हें एक जूडिशल अथॉरिटी बना देता है यह कहता है अफसर शाहित है तरेगी कि मंतरी का फैसला सही है कि मंतरी का फैसला गलाता है और अगर अफसर को मंतरी का कोई फैसला पसंद नहीं आया तो अफसर मंतरी का फैसला लागू करने से मना कर सकते हैं और सर ये bil authority commissions और corporations बनाने की तमाम गठन करने की निउक्ती करने की शक्तियां सारी की सारी केंदर सरकार को दे देता है सर मानिये ग्रैम मंतरी जी ने कहा था कि आमादमी पार्टी एक सुपारी सी जितनी पार्टी है एक सुपारी जितनी छोटी सी पार्टी है सर ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो आजाद भारत के इतिहास का fastest growing political start-up कहलाती है ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने तीम बार भाजपा को दिल्ली में आराया और दो बार 2015 और 2020 में आजाद भारत के इतिहास की सबसे बड़ी जनाजेश की सरकार बनाई ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने पंजाब में भाजपा को लगबग शुने पर लाकर खड़ा कर दिया ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो 10 साल में राष्टे पार्टी बनी ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसके 161 विधायक और 11 सांसद है वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसका काम देखने के लिए First Lady of United States of America और United General के पूर प्रमुक बान की मून आते हैं सर्थ सर, मैं आज अपने साथी जो आंदर प्रदेश और उरिसा की सरकार चलाते हैं उन्हें कहना चाहूँगा, आपकी जरूर कुछ मजबूरिया रही होंगी जिसके चलते हैं आपने ये फैसला लिया, इस सरकार के इस बिल का समर्थन करने में कुछ तो मजबूरिया रही होंगी, यूँ ही कोई बेवफा नहीं होता, लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आग जब लगेगी तो बहुत दूर तक जाएगी, रात इंदौरी साथ का एक बड़ा मतपून शेयर है अगर खिलाफ हैं होने दो, जान थोड़ी है ये सब धुआ है, आस्मान थोड़ी है लगेगी आग, तो आएंगे कई घर्जद में यहां सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है लेकिन जब आपके घर में आग लगेगी आमादनी पार्टी आपके साथ खड़ी होगी है मैं आपको बिश्वास दिलाता हूँ और सर, मैंने अपनी बात शुरू करी थी अपनी बात शुरू करी थी माभारत के एक अंच्स्ते मैं समाप भी माभारत के एक अंच्स्ते करूँगा सर सर, बीच कुरुक्षेतर के मैदान में जब युद प्रारम होने वाला था तो युदिष्टर ने शंकनात करने से पहले एक घोशना करी और कहा कि ये धर्म धर्म की लड़ाई है मेरी सेना में खड़े मेरे पीछे जितने योद्धा है अगर उन्हें लगता है कि धर्म मेरे साथ नहीं कौरवों के साथ है तो मेरी सेना छोड़कर सामने वाली मेरी दुश्मन की सेना में जाकर खड़े हो जाएं उनकी ओर से युद्ध करें और अगर कौरव सेना में कोई योद्धा है जिसे लगता है कि धर्म युदिष्टिर के साथ है पांडवों के साथ है तो आप कौरवों की सेना छोड़ कर मेरी सेना में आईए मैं बहें फेला कर आपका स्वागत करूँगा उस समय कौरवों का एक भाई युद्ध सू कौरव सेना छोड़ कर पांडवों की ओर आया और पांडवों की ओर से युद्ध लड़ा मैं उसी बात का जिकर करते हूए आज इस सदन में बैठे तमाम सांसदों को कहना चाहता हू मुझ करता हूँ आज आज के बाद आने वाले समय में यह लोग देश में चुना भी ना कर आए चुनावी प्रक्रिया को खतम करने से, बहुत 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 शुक्रिए। जोक्टर